नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम जीके का एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक पूरी डिटेल के साथ, सभी तथ्यों के साथ यहाँ पे कवर करेंगे। जो हमारी नई सीरीज है, एक वीडियो एक टॉपिक सीरीज, इसका ये सेकंड पार्ट है। इससे पहले वाले वीडियो में हमने पूरे मौलिक अधिकारों को ए टू जेड वहां पे कवर किया था। आज की वीडियो में हम राज्य और राज्यों के पुनर्गठन, भारत में देसी रियासतों के विलय, इन सब के बारे में बात करेंगे। काफी सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो इस टॉपिक से आपसे पूछे जाते हैं उनको हम कवर करेंगे। सबसे पहले संघ राज्य के क्षेत्र के बारे में देखेंगे, कौन-कौन से आर्टिकल हैं, देसी रियासतों का एकीकरण, राज्यों को कितने वर्गों में बांटा गया था मूल संविधान में उसे देखेंगे, पुनर्गठन के बारे में बात करेंगे, नए राज्यों के गठन के बारे में बात करेंगे, जो क्षेत्रीय परिषदें हैं इनके बारे में देखेंगे और लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट बदले गए नाम हैं राज्यों के, राजधानियों के, उनको भी आपसे क्वेश्चन बनते हैं, उनको भी कवर करेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं संघ राज्य और उसके क्षेत्र के बारे में। यहां से आपसे क्वेश्चन बनता है कि भारत को क्या कहा गया है संविधान में और भारत का क्या नाम लिखा गया है संविधान में, इस तरीके के क्वेश्चन बनते हैं। तो सबसे पहले भारत संघ से रिलेटेड संविधान का भाग कौन सा है, तो भाग एक, और आर्टिकल कौन-कौन से हैं, आर्टिकल एक से लेकर चार तक ये भारत संघ से रिलेटेड है। ठीक है, भाग एक में महत्वपूर्ण जो आर्टिकल हैं ये, इनके बारे में देखते हैं किस आर्टिकल में क्या बात बताई गई है। चार आर्टिकल है, चारों के बारे में देखेंगे। भारत राज्यों का संघ होगा, ये किसमें कहा गया है, आर्टिकल एक में बोला गया है। ठीक है, नए राज्यों का प्रवेश यह आर्टिकल दो में बोला गया है। नए राज्यों का प्रवेश यानी कि ऐसे राज्य जो भारत का हिस्सा नहीं है, अगर वो भारत में विलय करना चाहते हैं तो उनकी एंट्री भारतीय संघ में किस आर्टिकल के तहत होगी, आर्टिकल दो के तहत होगी। ठीक है, यानी कि अगर कोई राज्य जो भारत के बाहर है, या तो भारत उस पर कब्जा कर ले या भारत में वो विलय करना खुद से चाहे, तो किस आर्टिकल के तहत भारत में आएगा, आर्टिकल दो के तहत नए राज्यों का प्रवेश। आर्टिकल तीन कहता है नए राज्यों का निर्माण। नए राज्यों का निर्माण यानी कि ऐसे राज्य को अगर आपने बनाना है जो भारत के अंदर पहले से है, जैसे उत्तर प्रदेश था, उत्तर प्रदेश से कुछ हिस्सा अलग करके उत्तराखंड बनाया गया, यानी देश के अंदर ही जो राज्य हैं उन्हीं की सीमा में परिवर्तन करके अगर कोई नया राज्य बनाना हो, जैसे आंध्र प्रदेश से तेलंगाना बनाया गया, तब कौन सा आर्टिकल काम करेगा, तब वो सब आर्टिकल तीन के तहत होता है। सिंपल भाषा में अगर बाहर से किसी राज्य को भारत में मिलाना है तो आर्टिकल दो, और अंदर के ही राज्यों में से अगर कोई नया राज्य बनाना है चेंजेस करके, बॉर्डर में चेंज करके, सीमाओं में परिवर्तन करके, तब आर्टिकल तीन। तो ये दोनों आर्टिकल इंपॉर्टेंट हैं। इन दोनों में आपको हमेशा कंफ्यूज किया जाता है कि किसमें नया प्रवेश होगा और किसमें नए राज्य का गठन होगा। ठीक है, आर्टिकल एक कहता है भारत राज्यों का संघ होगा, और ये क्वेश्चन बहुत बार आता है कि किस आर्टिकल में भारत को राज्यों का संघ बोला गया है या संविधान में भारत को क्या बोला गया है, तो भारत को राज्यों का संघ बोला गया है। ठीक है, एक और चीज, जैसे मैंने शुरुआत में बोली, क्वेश्चन बनता है संविधान में भारत के क्या नाम वहां पे लिखे गए हैं, तो संविधान में भारत के दो ही नाम लिखे गए हैं, एक भारत और दूसरा इंडिया। ठीक है, तो भारत अर्थात इंडिया, ये नाम यहां पर लिखे गए हैं। ऑप्शन में दे देता है हिंदुस्तान, इस तरीके से भारतवर्ष, इस तरीके से, तो दो ही नाम है, भारत और इंडिया। तो ये तीन आर्टिकल और ये भाग एक में आपके दिए हैं। यहां पर एक आर्टिकल और है, आर्टिकल चार, ये भी पूछा जा सकता है, इसके चांसेस थोड़े कम है। आर्टिकल चार कहता है अगर भारत में कोई नया राज्य आ रहा हो या किसी नए राज्य का निर्माण करवाना हो तो आप उसका जो निर्माण करेंगे या प्रवेश करेंगे उसके लिए आपको विशेष बहुमत की आवश्यकता नहीं है। तो नए राज्य का निर्माण बहुत बार पेपरों में आता है, किस तरीके से होता है, साधारण बहुमत के आधार पे हो जाता है। ठीक है, नए राज्य अगर गठन करना हो साधारण बहुमत से हो जाता है, क्योंकि आर्टिकल चार कहता है कि इन दोनों आर्टिकल के तहत अगर आप कोई प्रक्रिया करते हैं तो वो तीन सौ अड़सठ के तहत नहीं मानी जाएगी। तीन सौ अड़सठ क्या कहता है? संविधान संशोधन, और संविधान संशोधन के लिए विशेष बहुमत की आवश्यकता होती है, दो तिहाई बहुमत की आवश्यकता होती है। लेकिन आर्टिकल चार कहता है अगर आप इन दोनों के तहत कार्य करते हैं तो आपको सिंपल मेजोरिटी चाहिए, ज्यादा आपको बहुमत नहीं चाहिए। जैसे आप एक साधारण विधेयक पारित करवाते हैं वैसे ही आप इन विधेयकों को पारित करवा सकते हैं। तो ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये वाला पॉइंट आपको याद करना है कि नए राज्यों का गठन के लिए कैसा बहुमत चाहिए होता है, तो आपको याद रखना है साधारण बहुमत। ठीक है, चलिए, तो ये था संघ राज्य और उसका क्षेत्र। दो बातें और हैं। भारतीय संघ में वर्तमान में कितने राज्य हैं? वर्तमान में अट्ठाईस राज्य हैं और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। ठीक है, राज्यों के क्षेत्र, सीमा, नाम परिवर्तन करने की शक्ति किसे प्राप्त है? तो ये क्वेश्चन भी आता है। किसी भी राज्य में अगर नाम परिवर्तन करना हो, जैसे उत्तरांचल से उत्तराखंड किया गया, सीमा में परिवर्तन करना हो, जैसे उत्तर प्रदेश की सीमा में चेंज करके उत्तराखंड बनाया गया, किसी भी राज्य का क्षेत्र चेंज करना हो, ये सारी शक्तियां संसद के पास हैं, साधारण बहुमत से इनको कर सकती है। ठीक है, तो इसको आपने याद करना है। नाम परिवर्तन, सीमा परिवर्तन, क्षेत्र परिवर्तन, ये सब आर्टिकल तीन में आता है। जब हमने बात करी ना अभी, अगर देश के ही अंदर किसी राज्य में चेंजेस करने हो आर्टिकल तीन, और बाहर के राज्य को अगर भारत में लाना हो आर्टिकल दो, तो कई बार नाम परिवर्तन का आर्टिकल भी पूछ लेता है आर्टिकल तीन। तो ये तीन इंपॉर्टेंट आर्टिकल संघ और उसके राज्य क्षेत्र के बारे में। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं देसी रियासतों का एकीकरण। जब भारत आजाद हुआ तो आप जानते हैं पाकिस्तान को बनाया गया और उस समय भारत के अंदर टोटल 565 रियासतें थी। इन 565 रियासतों को यह ऑफर दिया गया, या तो आप भारत में विलय कर जाइए या आप पाकिस्तान में विलय कर जाइए या फिर आप स्वतंत्र रहिए। इन 565 में से जो 565 थी, इनमें से 13 रियासतें जो आज का पाकिस्तान है वहां पड़ती थी, तो इन 13 रियासतों ने पाकिस्तान में विलय कर दिया। अब बची 552 रियासतें, जो भारत का क्षेत्र है अभी वर्तमान का, इसमें पड़ती थी 552 रियासतें। इन 552 में से 549 रियासतें भारत में विलय कर जाती हैं। टोटल रियासत कितनी थी? 565। 13 पाकिस्तान में मिल गई, 549 भारत में मिल गई, बच गई केवल 3 रियासतें। उन्हीं के लेकर आपसे क्वेश्चन बनते हैं, उनको भी हम यहां पर अभी देखेंगे, ठीक है। तो इसके बारे में बात करते हैं। सरदार पटेल के नेतृत्व में 552 रियासतों का भारत में विलय किया गया, ठीक है। 549 खुशी से मिल गए थे, अपने आप मिल गए थे, 3 को मिलाने के लिए थोड़ी मेहनत यहां पर करनी पड़ी थी, ठीक है। देसी रियासतों के विलय में सरदार पटेल के साथी कौन थे? तो जो देसी विलय जो रियासतें थी, इनको जब भारत में इनका एकीकरण किया गया, इनका विलय किया गया, महत्वपूर्ण भूमिका किसकी थी? सरदार वल्लभ भाई पटेल की, ठीक है। इनके साथ जिन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई उनका नाम था वीपी मेनन। कई बार एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन देता है इनमें से किन व्यक्तियों की जो विलय किया गया रियासतों का महत्वपूर्ण योगदान था, तो ऑप्शन दे देता है आपको सरदार पटेल के साथ नेहरू, इसके अलावा सरदार पटेल के साथ वीपी मेनन, या फिर सरदार पटेल के साथ के एम मुंशी, इस तरीके से। तो आपको याद रखना है इनके साथी कौन थे, इनके साथी थे वीपी मेनन, ठीक है। भारत का बिस्मार्क किसको बोला जाता है? भारत का बिस्मार्क सरदार पटेल को बोला जाता है। जैसे जर्मनी भी कई सारे प्रांतों में बटा हुआ था, जर्मनी का एकीकरण करवाया किसने? बिस्मार्क ने। उसी प्रकार भारत भी 550 से ज्यादा रियासतों में बटा हुआ था, भारत का एकीकरण किसने कराया? सरदार पटेल ने। तो भारत का बिस्मार्क सरदार पटेल को कहते हैं। बहुत बार यह क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, ठीक है। बहुत जल्द आपकी वर्ल्ड हिस्ट्री की एक मास्टर वीडियो आने वाली है जिसमें आपके सारे जो वर्ल्ड हिस्ट्री के टॉपिक हैं एक सिंगल वीडियो में कवर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं उन 3 रियासतों की जो प्यार से भारत में नहीं मिली। 565 में से 13 पाकिस्तान में गई, 549 भारत में आई, 3 रह गई थी। एक थी हैदराबाद रियासत, एक जूनागढ़ रियासत और एक जम्मू कश्मीर रियासत। इन तीनों का विलय अलग-अलग तरीकों से किया गया। इनको लेकर आपसे क्वेश्चन बनते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हैदराबाद रियासत की। हैदराबाद रियासत की बात करते हैं तो हैदराबाद को पुलिस कार्यवाही के बल पर भारत में विलय करवाया गया, ठीक है।
हैदराबाद जो था ये पाकिस्तान में विलय करना अपना चाहता था, पाकिस्तान के साथ इसकी बात चल रही थी, लेकिन जो यहाँ की जनता थी वो भारत में विलय चाहते थे। लेकिन जो नवाब था यहाँ का, जो निजाम था, उसने जनता पर जो दमन था आंदोलन का वो करना शुरू कर दिया। फिर यहां से मदद मांगी गई भारत से और भारत ने फिर यहां से पुलिस को भेजा, वैसे पुलिस नहीं आर्मी को भेजा, पुलिस के उसमें वर्दी में, और हैदराबाद का विलय भारत में करवाया गया। तो हैदराबाद के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया गया? इस ऑपरेशन को नाम दिया गया ऑपरेशन पोलो। क्वेश्चन बनता है ऑपरेशन पोलो किससे संबंधित है? भारत में हैदराबाद रियासत के विलय से संबंधित है। इसकी शुरुआत 13 सितंबर को होती है और 17 सितंबर तक ये चलता है 1948 में। ठीक है, तो 17 सितंबर को हैदराबाद का विलय भारत में कर दिया जाता है। कहीं कहीं पर यह ऑपरेशन आपको 13 से 18 सितंबर दिया गया है। 17 को कहा गया है कि जो हैदराबाद के निजाम की जो सेना थी वो आत्मसमर्पण कर देती है और औपचारिक रूप से जो विलय होता है वो 18 को होता है। लेकिन 17 सितंबर को हैदराबाद मुक्ति दिवस के रूप में घोषित किया गया है। 17 सितंबर को हैदराबाद मुक्ति दिवस मनाया जाता है। तो आपको इसी के आधार पर 17 को पहले प्रेफरेंस देना है। ऑपरेशन पोलो कब शुरू हुआ? 13 सितंबर को शुरू हुआ। ऑपरेशन पोलो किससे रिलेटेड था? हैदराबाद से रिलेटेड था, भारत में इसके विलय से। एक और क्वेश्चन बनता है, जब हैदराबाद का विलय के लिए ऑपरेशन पोलो शुरू किया गया तो किस जो मेजर थे, कौन मेजर थे जिनके नेतृत्व में इस ऑपरेशन को शुरू किया गया? तो भारतीय सेना के एक मेजर जनरल जिनका नाम था जे एन चौधरी। ठीक है, तो इन्हीं के नेतृत्व में ऑपरेशन पोलो शुरू किया गया था। इसे आपने याद करना है, पूछा जा सकता है। ठीक है, तो यह था हैदराबाद का भारत में विलय। अब दूसरा है जूनागढ़ रियासत। जूनागढ़ रियासत आपके गुजरात में पड़ती थी। ये कहते थे कि हम पाकिस्तान के साथ मिलेंगे, क्योंकि हैदराबाद कैसा था, हैदराबाद बीच में था, चारों तरफ इंडिया का क्षेत्र था, तो उसका पाकिस्तान में मिलना मुश्किल था। जूनागढ़ रियासत ने तर्क दिया कि हम समुद्री सीमा से पाकिस्तान से जुड़े हुए हैं, क्योंकि गुजरात के साइड पे था ये। लेकिन इससे पहले ये वहां मिलते, यहां की जनता भी भारत में विलय चाहती थी। तो इधर से पाकिस्तान ने सेना भेजी, इधर से भारत ने सेना भेजी। तब यह डिसाइड किया गया कि यहां पर जनमत संग्रह करवाया जाएगा, जनता जो कहेगी उसी को स्वीकार किया जाएगा। तो यहां पर जूनागढ़ रियासत में भारतीय सेना कब प्रवेश कर जाती है? भारतीय सेना जूनागढ़ रियासत में 9 नवंबर 1948 में एंटर कर जाती है, अपने कब्जे में ले लेती है। और 20 फरवरी 1948 को, ठीक है, 1947 होगा, 20 फरवरी 1948 को जूनागढ़ रियासत में जनमत संग्रह करवाया जाता है और लगभग 90% जो वोट पड़ते हैं वो भारत के पक्ष में पड़ते हैं। और 20 फरवरी को जनमत संग्रह हुआ और जूनागढ़ रियासत का भारत में विलय हो गया। तो दो डेट्स आपको याद करनी है। जूनागढ़ रियासत को अपने कब्जे में कब लिया भारत की सेना ने? 9 नवंबर उन्नीस जनमत संग्रह कराकर भारत में विलय करवाया गया 20 फरवरी 1948। ठीक है, तीसरा था जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर भी जब भारत आजाद हुआ तो भारत में यह शामिल नहीं हुआ। जम्मू कश्मीर के ऊपर फिर जो कबायली थे, जो पाकिस्तानी सेना थी, वो आक्रमण कर देती है और जम्मू कश्मीर की जो रियासत थी, जो यहाँ के राजा थे हरि सिंह, वो फिर मदद मांगते हैं भारत सरकार से और फिर भारत सरकार कहती है कि हम आपकी मदद तब कर पाएंगे जब आप विलय पत्र पर हस्ताक्षर करेंगे। तो विलय पत्र पर हस्ताक्षर करते हैं 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को और इसके तहत जम्मू कश्मीर को भी भारत में मिला दिया गया। तो तीनों की डेट्स आपको याद करनी है। हैदराबाद को पुलिस कार्यवाही से, जूनागढ़ को जनमत संग्रह से और जम्मू कश्मीर को विलय पत्र पर हस्ताक्षर करके भारत में इनका विलय किया गया। इन तीनों को लेकर क्वेश्चन बनते थे। उम्मीद करता हूं आपकी सारे डाउट्स यहां पर क्लियर हो गए होंगे। अब देखते हैं जो भारत के राज्यों का वर्गीकरण किया गया था मूल संविधान में। देखिए 1950 में भारत का संविधान लागू किया जाता है। क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में बनता है, मूल संविधान में राज्यों को कितने वर्गों में बांटा गया था, कितनी श्रेणियों में रखा गया था। जो मूल संविधान था, जब संविधान हमारा बना 1950 में जब लागू किया गया तो उसमें राज्यों को चार वर्गों में, भाग एक, भाग बी, भाग सी और भाग डी, हिंदी में भाग क, भाग ख, ग और घ, ठीक है, तो चार वर्गों में इनको बांटा गया था। ठीक है, क्वेश्चन बनेगा, सीधा बताएंगे मूल संविधान में कितने वर्गों में बांटा था, चार वर्गों में। सबसे पहले आता था भाग ए। भाग ए में ऐसे राज्यों को, ऐसे क्षेत्रों को रखा गया जहां पर सीधा जो गवर्नर था, जो वाइसराय होता था, उसका शासन होता था ब्रिटिश भारत में। ठीक है, उनको किस में रख लिया गया, भारत भाग ए में। ठीक है, भाग बी में ऐसे क्षेत्रों को रखा गया, ऐसे राज्यों को रखा गया जिसमें विधानमंडल के साथ साथ शाही शासन भी था, यानी विधानमंडल भी थी और राजा भी था। यानी कि अगर सिंपल भाषा में करें, जो बड़े आकार की रियासतें थी, देसी रियासतें जैसे हैदराबाद, उन्हें यहां पे शामिल किया गया। ठीक है, भाग सी में कमिश्नर जहां होता था ब्रिटिश भारत में और साथ में शाही शासन, यानी जो छोटे आकार की रियासतें होती थी जहां पर विधानमंडल की आवश्यकता नहीं होती थी, केवल एक ब्रिटिश कमिश्नर होता था और साथ में राजा भी वहां का होता था, इनको भाग सी में रखा गया। और भाग डी ऐसे राज्यों के लिए बनाया गया जो अंग्रेजों के द्वारा अर्जित किए गए थे या अर्जित किए जाने थे। ठीक है, तो अर्जित किए गए राज्यों के लिए बनाया गया था भाग डी और इसमें केवल अंडमान निकोबार द्वीप समूह शामिल था। ठीक है, तो भाग ए में डायरेक्ट जहां पर ब्रिटिशों का शासन था, भाग बी में जहां विधानमंडल और शाही शासन यानी बड़ी जो रियासतें थी उनको, छोटी रियासतों को भाग सी में रखा गया जिसमें ब्रिटिश कमिश्नर और थोड़ा बहुत शाही शासन होता था, और आखिरी में अर्जित किए गए राज्यों के लिए एक भाग बनाया गया था भाग डी। तो इसे आपने याद करना है। ठीक है, एक लिस्ट है यहां पर कि किस राज्य को किसमें रखा गया था। बहुत कम चांसेस होते हैं, लेकिन इसको आप एक बार देख लीजिए, यहां से भी हो सकता है कभी क्वेश्चन बन जाए। तो मूल संविधान में राज्यों का वर्गीकरण चार भागों में था। भाग ए में देखिए असम, बिहार, बंबई, मध्य प्रदेश, मद्रास, उड़ीसा, पंजाब, संयुक्त प्रांत, पश्चिम बंगाल, इनको रखा गया। टोटल अगर हम इनकी बात करते हैं, संख्या पूछी जा सकती है, कौन सी रियासत कौन सा राज्य किसमें था, इसके बहुत कम चांसेस हैं, लेकिन संख्या याद करनी है। भाग ए में नौ राज्य थे, भाग बी में भी नौ राज्य थे, भाग सी में दस राज्यों को रखा गया और भाग डी में एक राज्य को रखा गया। टोटल इनकी संख्या कितनी थी? 29। तो इसे आपने याद करना है। क्वेश्चन यहां से बनता है कि भाग जो चार वर्गीकृत किए गए थे मूल संविधान में, तो इनकी संख्या कितनी थी? टोटल 29 थी। भाग ए में 9, 9, 10 और 1। इनके नाम आप यहां पर देख सकते हैं, कौन सा रियासत कौन सा राज्य किसमें शामिल था। ठीक है, चलिए अब बात करेंगे राज्यों के पुनर्गठन के बारे में। सबसे ज्यादा क्वेश्चन इस टॉपिक से यहीं से पूछे जाते हैं। देखिए, राज्यों के पुनर्गठन के लिए जैसे ही भारत आजाद हुआ, मांग शुरू हो गई कि भाषा के आधार पे राज्यों का पुनर्गठन कर दिया जाए, यानी जिस क्षेत्र में जिस भाषा के लोग ज्यादा रहते हैं उसे वह राज्य अलग बना दिया जाए। जैसे एक क्षेत्र में अगर मराठी लोग ज्यादा रहते हैं तो उसे मराठा लोगों का राज्य बना दिया जाए, जहां तेलुगु रहते हैं वहां तेलुगु राज्य भाषा लोगों का राज्य बना दिया जाए। तो भाषा के आधार पर राज्यों की मांग होने लगी थी। ठीक है, इसी मांग के लिए जो संविधान सभा के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इन्होंने एक आयोग का गठन किया, एस के धर आयोग। एस के धर आयोग का गठन जून 1948 में किया जाता है। ठीक है, ये आयोग अपनी रिपोर्ट दिसंबर 1948 में देता है। अब कुछ पेपरों में डायरेक्ट आपसे उनकी रिपोर्टें भी पूछी जाती हैं अलग-अलग आयोगों की, तो इसको आपने याद करना है। एस के धर आयोग राज्यों के पुनर्गठन के लिए बनाया गया था कि भाषा के आधार पे पुनर्गठन करना है या नहीं करना है, इसकी जांच के लिए एक आयोग बना जून 1948 में और इसने अपनी रिपोर्ट दिसंबर 1948 को दे दी थी। इस आयोग की स्थापना डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद करते हैं क्योंकि यही संविधान सभा के अध्यक्ष थे। इस आयोग का कार्य क्या था? इसका काम था राज्यों का गठन भाषा के आधार पर हो या नहीं, इसकी जांच करना। क्वेश्चन बनता है कि इसके लिए किस आयोग का गठन किया गया? एस के धर आयोग। इस आयोग में टोटल चार सदस्य थे, तो चार सदस्य ये आयोग था। इस आयोग ने भाषा के आधार पर राज्यों के गठन की मांग को ठुकरा दिया और प्रशासनिक सुविधा के आधार पर पुनर्गठन की मांग का समर्थन किया। तो जो एस के धर आयोग था, इसने बोला भाषा के आधार पर राज्यों का गठन नहीं होना चाहिए, प्रशासनिक सुविधा के आधार पर राज्यों का गठन किया जाए। ठीक है, जब इस आयोग की रिपोर्ट आई दिसंबर 1948 में, तो दोबारा से आंदोलन चलने लगे, मांग और तेज हो गई भाषा के आधार पर राज्यों के गठन की। इस मांग को देखते हुए इस आयोग की जो ये रिपोर्ट थी, सिफारिशें थी, इसने प्रशासनिक सुविधा के आधार की सिफारिश करी। इसकी जांच के लिए एक और समिति बनाई गई जिसका नाम था जेवीपी समिति। जेवीपी यानी कि जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और पट्टाभी सीतारमैया। तो जेवीपी समिति बनी थी दिसंबर 1948 में, उसी महीने में बनी और इसने अपनी रिपोर्ट जमा कराई अप्रैल 1949 में। ठीक है, इसके सदस्य कौन-कौन थे? जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल, पट्टाभी सीतारमैया। इसका कार्य क्या था जेवीपी समिति का? इसका कार्य था एसके धर आयोग की रिपोर्ट की समीक्षा करना कि जो उसने सिफारिशें दी हैं कि भाषा के आधार पर ना करें, प्रशासनिक आधार पर करें, उसकी जांच करना कि क्या यह सही है। इस समिति ने भी भाषा के आधार पर पुनर्गठन को ठुकरा दिया। तो पहले एसके धर आयोग ने मना कर दिया, अब जेवीपी समिति ने भी मना कर दिया। अब यहां से आंदोलन और ज्यादा तेज होना शुरू हो जाएगा। जेवीपी समिति भी पूछी जाती है किससे संबंधित थी, तो भाषा के आधार पर करना है या नहीं, इसके लिए संबंधित थी। एसके धर आयोग की समीक्षा करने के लिए यहां पर यह संबंधित थी। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं इसके बाद क्या हुआ। राज्यों के पुनर्गठन का टॉपिक हम देख रहे हैं और इसका जो अगला जो इंपॉर्टेंट कदम था वो था उन्नीस सौ बावन। तेलुगु भाषियों ने आंदोलन अब बड़े स्तर पर शुरू कर दिया। पहले मांग काफी चल रही थी, उस समय केवल एक राज्य था काफी इंपॉर्टेंट, मद्रास। मद्रास के अंदर एक बहुत बड़ा क्षेत्र था जहां पर तेलुगु भाषी लोग रहते थे। तेलुगु भाषियों ने उन्नीस सौ बावन में आंदोलन शुरू कर दिया कि हमें एक अलग राज्य चाहिए तेलुगु भाषा के लोगों के लिए, मद्रास से हमें अलग कर दिया जाए। ठीक है, इस आंदोलन का नेतृत्व किया पोटी श्री रामलुलु ने, इसका नेतृत्व किया। पोटी श्री रामलुलु ने अट्ठावन दिन तक इन्होंने आमरण अनशन किया, भूख हड़ताल करी और अट्ठावन दिन की भूख हड़ताल के बाद पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ बावन को इनका निधन हो जाता है। क्वेश्चन बनता है राज्यों का पुनर्गठन को लेकर के या तेलुगु भाषा आंदोलन के दौरान, तेलुगु भाषाई लोगों के आंदोलन के दौरान किस नेता की मृत्यु हो गई थी? पोटी श्री रामुलु। ठीक है, कहीं पर बताया गया है कि इन्होंने अट्ठावन दिन की भूख हड़ताल करी, कहीं पर छप्पन दिन, तो दोनों आपको याद करने हैं। ठीक है, इनके निधन हुआ पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ बावन को और उसके बाद आंदोलन बहुत तेजी से आगे बढ़ने लगा, जिस वजह से नेहरू को घोषणा करनी पड़ी तेलुगु भाषियों के लिए अलग राज्य के लिए। ठीक है, तो इसी इनके निधन के बाद ये घोषणा करी गई। ठीक है, तो इस आंदोलन का घटनाक्रम आपने याद करना है। आंदोलन शुरू हुआ उन्नीस सौ बावन में, मद्रास के जो तेलुगु भाषी थे वो अलग राज्य चाहते थे, नेतृत्व इनका पोटी श्री रामुलु कर रहे थे। इनका निधन हो जाता है पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ बावन को और नेहरू तेलुगु भाषियों के लिए एक अलग राज्य की घोषणा कर देते हैं। ठीक है, आंध्र प्रदेश का गठन। आंध्र प्रदेश का गठन होता है 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को। घोषणा तो हो जाती है, नेहरू कर देते हैं, गठन होता है 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को उन्हीं तेलुगु भाषी लोगों के लिए। भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य है आंध्र प्रदेश। डेट सही याद रखेंगे, कब बना? 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को बना। ठीक है, भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य। उस समय इसकी राजधानी कहाँ थी? तो आंध्र प्रदेश की राजधानी कर्नूल को बनाया गया था। तो इसे आपने याद करना है। ठीक है, तो ये था राज्यों का पुनर्गठन किस तरीके से शुरू हुआ। अब क्या होगा? अब देखिए, भाषा के आधार पर एक राज्य बन गया, अलग-अलग राज्यों से भी फिर अब मांग उठने लगी कि यहां कभी पुनर्गठन किया जाए, और इसी मांग के लिए 1953 में आता है राज्यों का पुनर्गठन आयोग। ठीक है, अब यहां के क्वेश्चन को देखेंगे तो बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप, बिल्कुल टू द पॉइंट नोट्स के माध्यम से और एक स्टोरी के तौर पर मैं आपको बता रहा हूं कि किस तरीके से जो पाँच सौ बावन रियासतें थी उनसे हमारे आज के 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश बने। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। अब बात करते हैं, देखिए आंध्र प्रदेश बन गया 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को। अलग-अलग क्षेत्रों से मांग उठने लगी कि हमारा भी पुनर्गठन कीजिए, हमारा भी भाषा के आधार पर बनाइए। इसी मांग को देखते हुए राज्य पुनर्गठन आयोग बना। ध्यान रखना, राज्य पुनर्गठन आयोग बाद में बना, उससे पहले आंध्र प्रदेश बन चुका था। ठीक है, दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन में राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना की जाती है। इसके अध्यक्ष थे फजल अली और इसमें शामिल थे हृदयनाथ कुंजरू और के एम पणिक्कर। क्वेश्चन पूछे जाते हैं राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष और इनके सदस्यों को, तो टोटल 3 मेंबर इसमें शामिल थे। अध्यक्ष इसके फजल अली थे, सदस्य इसमें हृदयनाथ कुंजरू और के एम पणिक्कर थे। इस आयोग ने अपनी रिपोर्ट 1955 में दी। कहीं पर सितंबर 1955 है, ज्यादातर जो इसकी रिपोर्ट मानी जाती है वो दिसंबर 1955 है। ठीक है, तो दिसंबर 1955 में राज्य पुनर्गठन आयोग ने अपनी रिपोर्ट दे दी। इसने कुछ सिफारिशें करी, जिसमें दो महत्वपूर्ण सिफारिशें थी। पहली, जो राज्यों को चार वर्गों में बांटा गया था, भाग ए, भाग बी, भाग सी, भाग डी, जो हमने ऊपर देखा, उनको समाप्त कर दिया जाए। क्वेश्चन बनता है, उन वर्गों को समाप्त करने की सिफारिश किसने करी थी? पुनर्गठन आयोग ने। और दूसरी सिफारिश इसने करी थी कि राज्यों का गठन 16 राज्य बनाए जाएं, इन चार वर्गों को खत्म करके 16 राज्य और 3 केंद्र शासित प्रदेश बना दिए जाएं। तो इसने कितने राज्यों की सिफारिश करी थी? 16 राज्य। और कितने केंद्र शासित प्रदेश? 3 केंद्र शासित प्रदेशों की इसने सिफारिश करी थी। ठीक है, इसी जो पुनर्गठन आयोग था, इन्हीं की सिफारिशों पर एक अधिनियम लाया गया जुलाई 1956 में, जिसे हम कहते हैं राज्य पुनर्गठन अधिनियम। ठीक है, इसने रिपोर्ट कब दी थी? दिसंबर में दी थी ना, दिसंबर 1955 में। अगले साल जुलाई 1956 में राज्य पुनर्गठन अधिनियम आता है। तो दो बातें फिर याद करेंगे, आयोग कब बना? आयोग बना तिरपन में।
रिपोर्ट आई 55 में, अधिनियम आया 56 में, तो इनको आपने याद करना है, ठीक है। और इसी राज्य पुनर्गठन अधिनियम के तहत इस अधिनियम के लिए संविधान में सातवां संशोधन किया गया 1956 में, और 1 नवंबर 1956 को भारत में 14 राज्य और 6 केंद्र शासित प्रदेशों का गठन कर दिया गया। क्वेश्चन बनता है कि जब राज्य पुनर्गठन अधिनियम आया तो इसके तहत कितने राज्य बनाए गए थे? तो आप याद करेंगे 14 राज्य। कितने केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए थे? 6 केंद्र शासित प्रदेश। कब हुआ इनका गठन? 1 नवंबर 1956 को इनका गठन कर दिया गया। तो इसे आपने याद करना है, ठीक है। कौन से संशोधन के तहत? सातवें संविधान संशोधन के तहत। एक और चीज, जो ये सातवां संविधान संशोधन है और ये अधिनियम है, इसी के तहत जो चार वर्गों में बांटा गया था राज्यों को, उन्हें समाप्त कर दिया गया। क्वेश्चन बनता है, मूल संविधान में राज्यों को चार वर्गों में बांटा गया, इन चार वर्गों को कब खत्म किया गया? ये किया गया 1956 में सातवें संविधान संशोधन के तहत, जिसके तहत ये अधिनियम आया था। तो इसे आपने याद करना है, कितने राज्य बने थे, कितने यूटी बने, उनको हमने देखा। अब यहां पर इनके नाम देख लेते हैं कि कौन-कौन से राज्य उस समय बन चुके थे और छह केंद्र शासित प्रदेश। इनकी संख्या पूछी जाती है, नाम बहुत कम होते हैं, संख्या पूछी जाती है कि 1956 में कितने राज्य बने थे? 14 राज्य। कौन-कौन थे? तो आंध्र प्रदेश था, पहले बन चुका था ये तो, असम, बिहार, बंबई, जम्मू कश्मीर, केरल, मध्य प्रदेश, मद्रास, मैसूर, उड़ीसा, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और साथ में पश्चिम बंगाल। तो ये 14 राज्य बने उस समय भारत में, ठीक है। और 6 यूटी थी जिसमें आपका अंडमान निकोबार, दिल्ली, हिमाचल, लक्षद्वीप, मणिपुर और त्रिपुरा शामिल थे। इसको लेकर के एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, उस समय जब पुनर्गठन अधिनियम के तहत 6 केंद्र शासित प्रदेश बने, उस समय ये 6 केंद्र शासित प्रदेश थे। क्वेश्चन बनता है, कौन सा ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है, पहला केंद्र शासित प्रदेश जिसे पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया? तो पहला केंद्र शासित प्रदेश जो आगे जाके राज्य बना वो हिमाचल था, ठीक है। इसे भी याद करेंगे, अभी हम आगे डिटेल में इसके बारे में देखेंगे। तो ये 14 राज्य और ये 6 केंद्र शासित प्रदेश बनाए जाते हैं 1956 में, ठीक है। उसके बाद कैसे राज्यों का गठन हुआ, कौन-कौन से राज्य बने, किस क्रम के बने, किस वर्ष बने, वर्ष पूछे जाते हैं डेट सहित। अब उनके बारे में देखते हैं और इनसे जुड़ी हुई बातें करते हैं। देखिए, 14 राज्य बन चुके हैं। अब एक एक राज्य करके पूरे 29 राज्यों का गठन करवाएंगे और फिर जम्मू कश्मीर का पुनर्गठन अधिनियम के तहत उसका विभाजन करके यूटी उसे बना देंगे, ठीक है। फिर देखेंगे कि कैसे फिर ये 28 राज्य हुए और केंद्र शासित प्रदेश 8 हो गए। तो चलिए अब एक एक करके इनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले देखिए, 14 राज्य बन चुके हैं, उनके नाम हम ऊपर देख चुके हैं। 15वें राज्य के रूप में क्या किया गया, जो उस समय एक राज्य था बंबई। बंबई में दो बड़े क्षेत्र थे जहां पर भाषा के आधार पर लोग रहते थे। एक बड़ा क्षेत्र जहां पर मराठी भाषा के लोग रहते थे और एक बड़ा क्षेत्र जहां पर गुजराती भाषा के लोग रहते थे।
तो यहां पर भी मांग की गई अलग राज्य बनाने की। फाइनली 1 मई 1960 को बंबई का पुनर्गठन किया गया और दो नए राज्य इसमें से निकाले गए। मराठी भाषा के लोग जहां ज्यादा रहते थे वहां पर महाराष्ट्र बना और जहां गुजराती रहते थे वहां पर गुजरात बना। तो महाराष्ट्र और गुजरात दोनों एक साथ बने। किससे अलग किए गए? इससे पहले केवल बंबई था, तो बंबई को अलग तोड़ा गया, यहां पर बंबई का पुनर्गठन किया गया। महाराष्ट्र भारत का चौदहवां राज्य बना और गुजरात भारत का पंद्रहवां राज्य बना। दोनों राज्य 1 मई 1960 को आए। क्वेश्चन बनता है, बंबई पुनर्गठन अधिनियम कब आया था? तो आया था 1960 में, तभी तो ये दोनों राज्य बने। तो पंद्रहवां राज्य के रूप में कौन बना? गुजरात, ठीक है। और चौदह तो पहले ही थे, उनमें से बंबई एक था, तो बंबई से आपका बन गया महाराष्ट्र, ठीक है। चलिए फिर आता है अगला राज्य, सोलहवां राज्य। सोलहवां राज्य था भारत का नागालैंड। नागालैंड का गठन 1 दिसंबर 1963 को किया गया, ठीक है। जो असम था, असम पूर्वोत्तर का एक महत्वपूर्ण राज्य था। मैक्सिमम जो नॉर्थ ईस्ट के इलाके हैं, राज्य हैं, सब असम से ही निकले हैं। 1963 में क्या किया गया, असम के अंदर जो नागा हिल्स थी और कुछ क्षेत्र था असम के बाहर का जो क्षेत्र था तुएनसांग उसको बोला जाता था, इन क्षेत्रों को मिलाया गया और 1 दिसंबर 1963 को भारत के 16वें राज्य का गठन कर दिया गया नागालैंड के रूप में। इसकी स्थापना भी पूछी जाती है, कई बार आपसे मिलान करने के लिए आता है कि इनके गठन होने के क्रम को लगाइए, तो मैं आपको डेट सहित अतिरिक्त तथ्यों के साथ सारी जानकारियां यहां पर दे रहा हूं, ठीक है। तो नागालैंड बन गया 1 दिसंबर 1963 को भारत का 16वां राज्य। फिर आता है 17वें राज्य के रूप में। अब आइए वर्ष 1966 में। 1966 में जो पंजाब था, पंजाब पुनर्गठन अधिनियम आता है और इसके तहत एक राज्य बनाया जाता है और एक यूनियन टेरिटरी बनाई जाती है। पंजाब हरियाणा पुनर्गठन अधिनियम इसका पूरा नाम था, 1966 में आया और इसके तहत 1 नवंबर 1966 को हरियाणा राज्य का गठन किया गया भारत के 17वें राज्य के रूप में, और साथ में जो चंडीगढ़ थी, चंडीगढ़ को यूनियन टेरिटरी यहां पर बना दिया गया। तो इन दोनों को याद करना है, चंडीगढ़ यूनियन टेरिटरी कब बनी? 1966 में। हरियाणा को भी यहां पर एक अलग राज्य बना दिया गया। फिर आते हैं 18वें राज्य के रूप में हिमाचल प्रदेश, जो पहले केंद्र शासित प्रदेश था। 25 जनवरी 1971 को हिमाचल प्रदेश को यूनियन टेरिटरी से हटाकर पूर्ण राज्य बना दिया जाता है। तो हिमाचल प्रदेश पूर्ण राज्य कब बना? 1971 25 जनवरी को। यह बना भारत का 18वां राज्य। क्रम पूछा जाता है, मैं फिर से कहूंगा, ठीक है। एक तो ये वाला क्रम और इनकी तिथियों के अनुसार राज्यों को लगाने के लिए कौन राज्य पहले बना, ठीक है। अब बात करेंगे तीन और राज्य जो बनाए गए, 19, 20 और 21। 19वें राज्य के रूप में मणिपुर, 20वें राज्य के रूप में त्रिपुरा और 21वें राज्य के रूप में मेघालय का गठन किया गया। इसी क्रम में इधर मैंने इनको लिखा है, ठीक है।
इन तीनों का गठन 21 जनवरी 1972 में किया जाता है। 1972 में भारत में तीन नए राज्य बनाए जाते हैं, 19, 20, 21, मणिपुर, त्रिपुरा, इन दोनों को बनाया जाता है, ठीक है। और साथ में मेघालय, देखिए मेघालय इससे पहले एक उपराज्य था, मेघालय आपके असम के अंदर पड़ता था, ठीक है। ये पूरा राज्य तो नहीं था, एक उपराज्य था, तो इसको पूर्ण राज्य बना दिया गया 1972 में 21 जनवरी को। तो दोनों आपको याद करने हैं, दोनों आपसे क्वेश्चन बन जाते हैं। इसके अलावा पूर्वोत्तर में दो यूनियन टेरिटरी और बना दी गई, कौन-कौन? एक था आपका मिजोरम, ये भी इसी साल अस्तित्व में आया केंद्र शासित प्रदेश के रूप में, और साथ में अरुणाचल प्रदेश। तो अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम ये दोनों केंद्र शासित प्रदेश बन गए और ये तीनों के तीनों पूर्ण राज्य बन गए। तो 1972 में पूर्वोत्तर में काफी ज्यादा फेरबदल होता है, इसे आपने याद करना है, ठीक है। अब आते हैं भारत के 22वें राज्य के रूप में जो बना सिक्किम। सिक्किम का क्रम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सिक्किम भारत का 22वां राज्य है। सिक्किम का गठन 26 अप्रैल 1975 को किया गया। गठन नहीं कहेंगे, पूर्ण राज्य का दर्जा सिक्किम को इस दिन दिया गया। देखिए जब भारत आजाद हुआ, सारी देसी रियासतें भारत में मिली, क्वेश्चन बनता है भारत के राज्यों में कौन सा एकमात्र स्वतंत्र राज्य था, तो वो था आपका सिक्किम। सिक्किम पहले भी भारत का हिस्सा नहीं था, लेकिन 1974 में सिक्किम भारत में शामिल होने की संकेत देता है, भारत में शामिल होने के संकेत देता है। 1974 में संविधान में एक संशोधन किया जाता है जिसको बोला जाता है 35वां संविधान संशोधन। 35वां संविधान संशोधन 1974 में हुआ और इसके तहत सिक्किम को भारत का संयुक्त राज्य या जिसे सहराज्य भी कहते हैं घोषित कर दिया गया, ठीक है। सिक्किम को भारत का संयुक्त राज्य कब बनाया गया? 1974 में 35वां संविधान संशोधन, ठीक है। अगले साल एक और संविधान संशोधन होता है 36वां, ये बहुत बार आता है, ये हुआ 1975 में और इसके तहत सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया। तो संयुक्त राज्य का दर्जा 35 1974 और पूर्ण राज्य का दर्जा 36 1975, ये दोनों आपको याद करने हैं, ठीक है। तो ये था 22वां राज्य। अब आते हैं 23वां और 24वां राज्य। 23वां राज्य बना आपका मिजोरम और उसके बाद आया अरुणाचल प्रदेश। देखिए 1972 में तीन राज्य बने, फिर 1987 में भी तीन राज्य बनाए गए। मिजोरम और अरुणाचल को पहले यूटी बनाया गया था, 1987 में 20 फरवरी को इन दोनों को पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया। तो 23वें राज्य के रूप में मिजोरम और 24वें राज्य के रूप में अरुणाचल प्रदेश का गठन कर दिया गया। तो ये थे आपके 23वें और 24वें राज्य। इसके बाद आता है 25वां राज्य। 25वें राज्य के रूप में गोवा का गठन किया गया 30 मई 1987 को। देखिए गोवा, दमन और दीव, इन तीनों को मिलाकर के पहले एक यूटी बनाया गया था, ठीक है। ये तीनों के तीनों पहले क्या थे? तीनों के तीनों पहले एक यूटी थे। उन्नीस में यहां पर एक और पुनर्गठन अधिनियम लाया जाता है, गोवा दमन दीव पुनर्गठन अधिनियम। इस अधिनियम के तहत गोवा को पूर्ण राज्य बना दिया जाता है और दमन दीव को यूटी रहने दिया जाता है। तो इसे भी आपने याद करना है, गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा कब मिला? उन्नीस सौ सत्तासी में 30 मई को, और यह भारत का 25वां राज्य बना। ठीक है, इसके बाद 26वें राज्य के रूप में छत्तीसगढ़ अस्तित्व में आया, जब छत्तीसगढ़ को मध्य प्रदेश से अलग कर दिया गया 1 नवंबर 2000 को। 27वें राज्य के रूप में उत्तराखंड आया, जब 9 नवंबर 2000 को इसे यूपी से अलग कर दिया गया। ठीक है, और फिर 28वें राज्य के रूप में झारखंड आया, 15 नवंबर 2000 को इसे बिहार से अलग किया गया। तो ये थे आपके 26, 27, 28 2000 में बने। इनकी तिथियां पूछी जाती हैं क्योंकि तीनों के तीनों 2000 में बने, लेकिन तीनों की डेट अलग है। 1 नवंबर को छत्तीसगढ़, 9 नवंबर उत्तराखंड, 15 नवंबर झारखंड। और उसके बाद 29वें राज्य के रूप में तेलंगाना का गठन किया गया 2 जून 2014 को। इसे अलग किया गया था आंध्र प्रदेश से। ठीक है, तो ये थे भारत के 29 राज्य जिनके बारे में हमने देखा। नोट जो आपको याद करना आप सभी जानते हैं, 2019 में जम्मू कश्मीर राज्य के यूटी बन जाने से राज्यों की संख्या कितनी हो गई वापस? 29 राज्य हो चुके थे ना, लेकिन जम्मू कश्मीर यूटी बन गया तो वापस राज्यों की संख्या कितनी हो गई है? 28 राज्य हो गए हैं। एक क्वेश्चन हाल ही में उत्तराखंड में भी पूछा गया था कि उत्तराखंड का गठन कौन से राज्य के रूप में किया गया, तो उत्तराखंड 27वें राज्य के रूप में बना था। ठीक है, तो ये नंबर पूछे जाते हैं कौन सा राज्य किस नंबर में बना, तो उत्तराखंड 27वें में बना, तेलंगाना 29वें में बना, लेकिन वर्तमान में कितने राज्य हैं? 28। क्यों है? क्योंकि जम्मू कश्मीर यूटी बन गया। जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम कब से लागू किया गया? 31 अक्टूबर 2019। इसके तहत जम्मू कश्मीर को दो भागों में बांटा गया, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। दोनों को यूनियन टेरिटरी बना दिया गया और राज्य इनको हटा दिया गया, तो राज्य सूची से हट गए, यूनियन टेरिटरी में जुड़ गए। ठीक है, तो ये हमने बात करी 29 राज्यों के बारे में। आपसे क्वेश्चन बनते हैं वर्तमान में कौन-कौन से केंद्र शासित प्रदेश हैं, उनके नाम आपसे पूछे जाते हैं, तो जल्दी से उनके बारे में भी हम उनके नाम देख लेते हैं। आपसे ऑप्शन देता है इनमें से कौन सा यूनियन टेरिटरी है, कौन सा नहीं है। तो यूनियन टेरिटरियों की बात करें, पहला है आपका दादर नागर हवेली दमन दीव, ये एक यूनियन टेरिटरी। दूसरी है आपका जो लक्षद्वीप है। इसके अलावा तीसरे में आपका दिल्ली आ जाता है, चौथे में आपका चंडीगढ़, पांचवें में आपका जम्मू कश्मीर, छठे में आपका लद्दाख और सातवें में आपका पौंडुचेरी और आठवें में अंडमान निकोबार आ जाते हैं। तो इनके भी आपने नाम याद करने हैं, क्वेश्चन यहां से बन जाते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं क्षेत्रीय परिषदों के बारे में। राज्यों के गठन को लेकर हमने देखा, क्षेत्रीय परिषद की बात करते हैं। राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 के तहत 5 क्षेत्रीय परिषदों का गठन किया गया। ठीक है, क्वेश्चन बनता है 5 क्षेत्रीय परिषदें, इनका गठन कब किया गया? तो अधिनियम जो था 1956 का, इसी के तहत 1956 में ये परिषदें बनती हैं।
पूर्वोत्तर क्षेत्रीय परिषद ये बाद में बनी, इसलिए ये पूछी जाती है। इसका गठन 1972 में किया गया, 1971 के अधिनियम के तहत, ठीक है। तो वर्तमान में भारत में कितनी क्षेत्रीय परिषदें हैं? वर्तमान में छह हैं, ठीक है। पांच उन्नीस सौ छप्पन में बनी, ये वाली बहुत बार पूछी जाती है पूर्वोत्तर परिषद, ये 1972 में बनी 1971 के अधिनियम के तहत, ठीक है। क्योंकि ये परिषदें बाद में बनी हैं तो इनको लेकर के क्वेश्चन ये भी आता है कि क्या ये क्षेत्रीय परिषदें संवैधानिक हैं? तो ये संवैधानिक नहीं है, क्योंकि संविधान में इनका उल्लेख नहीं किया गया है, बाद में इनको जोड़ा गया है, ठीक है। तो इसे आपने याद करना है। क्षेत्रीय परिषदों का अध्यक्ष कौन होता है? क्षेत्रीय परिषद का अध्यक्ष होता है केंद्रीय गृह मंत्री। ये क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, क्षेत्रीय परिषदों का अध्यक्ष कौन होता है? गृह मंत्री होता है भारत का, ठीक है। या तो गृह मंत्री होगा या फिर राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त कोई केंद्रीय मंत्री होगा, ठीक है। आमतौर पर गृह मंत्री होते हैं, लेकिन अगर वो उपलब्ध नहीं है तो राष्ट्रपति किसी भी कैबिनेट मंत्री को इसका अध्यक्ष बना सकते हैं, तो इसको आपने याद करना है, ठीक है। इन क्षेत्रीय परिषदों के हेडक्वार्टर कहां कहां पर हैं, क्वेश्चन बनता है। उत्तरी क्षेत्रीय परिषद, इसका हेडक्वार्टर दिल्ली में है। पूर्वी क्षेत्रीय परिषद, इसका हेडक्वार्टर कोलकाता में है। पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद ये बंबई में है, आपके मुंबई के अंदर। दक्षिणी वाली का चेन्नई में है। मध्यवर्ती क्षेत्रीय परिषद आपके इलाहाबाद में है और पूर्वोत्तर परिषद का मुख्यालय आपके शिलोंग मेघालय में पड़ता है। तो इनके आपको हेडक्वार्टर भी याद करने हैं, हेडक्वार्टर पूछे जाते हैं, ठीक है, कि उत्तरी क्षेत्रीय परिषद का बताइए, मध्यवर्ती का बताइए, पूर्व का बताइए, इस तरीके से, ठीक है। अब बात करते हैं कौन सा राज्य किस क्षेत्रीय परिषद में आता है। यहां से भी क्वेश्चन पेपर में बनते हैं। उत्तराखंड में ही एक क्वेश्चन पूछा गया था कि उत्तराखंड कौन से क्षेत्रीय परिषद का हिस्सा है, तो आप क्लियरली दे सकते हैं उत्तराखंड उत्तर भारत क्षेत्रीय परिषद में नहीं आता, मध्यवर्ती क्षेत्रीय परिषद में आते हैं उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश। तो यहां से क्वेश्चन बनते हैं कौन सा राज्य किस क्षेत्रीय परिषद में है, इनको याद करना है, ठीक है। सबसे पहले उत्तरी क्षेत्रीय परिषद की बात करते हैं। इसमें आपके जम्मू कश्मीर, लद्दाख, पंजाब, चंडीगढ़, हरियाणा, हिमाचल, दिल्ली, राजस्थान ये शामिल हैं, ठीक है। तो उत्तरी में आपके कौन-कौन शामिल हैं आप यहां पे देख सकते हैं। पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की बात करें तो इसमें बिहार, झारखंड, उड़ीसा और बंगाल ये शामिल हो जाते हैं, ठीक है। पश्चिमी वाले में गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा और दादरा नगर हवेली, दमन दीव शामिल हैं। मध्यवर्ती ये इंपॉर्टेंट है, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, क्योंकि ये दोनों पहले एक थे, और उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड ये दोनों भी पहले एक थे, तो ये दोनों किसमें आते हैं? मध्यवर्ती क्षेत्रीय परिषद में।
दक्षिणी क्षेत्रीय परिषद की बात करें तो कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र, तेलंगाना, पुडुचेरी, इसके अलावा जो आपके जो केंद्र शासित प्रदेश हैं अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, उनको भी इसी में माना जाता है। याद करना काफी सिंपल है। देखिए इसमें तो केवल चार राज्य हैं, इनको आप याद कर लेंगे। इसमें सारे दक्षिण, दक्षिण भारत के आपके आ जाते हैं, इसमें सारे नॉर्थ ईस्ट के हैं, बस आपको इसका याद करना होता है। इनमें कंफ्यूज होता है कि उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड उत्तरी क्षेत्र में आते हैं या मध्यवर्ती में, बस आपको इसको याद करना है, ठीक है। और पूर्वोत्तर परिषद में आपके नॉर्थ ईस्ट के आठों राज्य आते हैं, अरुणाचल, असम, मिजोरम, नागालैंड, मणिपुर, त्रिपुरा, मेघालय और सिक्किम। सिक्किम शुरुआत में इसमें शामिल नहीं था, सिक्किम को 2002 में पूर्वोत्तर परिषद में यहां पर संशोधन किया गया इसके अधिनियम में और सिक्किम को इसमें शामिल किया गया, ठीक है। तो इसे आपने याद करना है, यहां से भी क्वेश्चन बन जाते हैं। तो ये थी भारत की छह क्षेत्रीय परिषदें, ठीक है। अब कुछ इंपॉर्टेंट नाम हैं, राज्यों के नाम, इनकी राजधानियों के नाम जो बदले गए हैं उनके बारे में देख लेते हैं, ठीक है। कुछ यहां पर इंपॉर्टेंट हैं जो आपको याद करनी है। सबसे पहले बात करते हैं मैसूर की। देखिए मैसूर राज्य, इसी का नाम बदला गया 1973 में और नाम कर दिया गया कर्नाटक। तो इसे आपने याद करना है, क्वेश्चन बनता है, ठीक है। कब बदला गया? 1973। इससे पहले के भी कुछ राज्यों के नाम बदले गए थे, जैसे कि आप जानते हैं संयुक्त प्रांत, इसका नाम बदल दिया गया 1950 में, यूपी कर दिया गया। इसके अलावा दो राज्य ऐसे थे, ट्रावनकोर, कोचिन, इन दोनों संयुक्त रूप से एक नाम थे एक राज्य के। ट्रावनकोर, कोचिन, इन दोनों का नाम बदल दिया गया 1956 में और बना दिया केरल, ठीक है। इसको भी याद करेंगे। जो आपका मद्रास राज्य था, मद्रास एक पूरा राज्य था पहले, तो उन्नीस सौ उनहत्तर में क्या किया गया, इस मद्रास का नाम कर दिया गया तमिलनाडु और तमिलनाडु की राजधानी मद्रास को बोला गया, ठीक है। तो इसको भी याद करेंगे। पूरे मद्रास राज्य का नाम तमिलनाडु कब किया गया, 1969 में, इनको भी देखेंगे, ठीक है। तो मैसूर का नाम कर्नाटक हुआ 1973 में। त्रिवेंद्रम, इसका नाम बदला गया तिरुवनंतपुरम हुआ उन्नीस सौ इक्यानवे में। मद्रास जो नाम था इसे चेन्नई कर दिया उन्नीस सौ छियानवे में। जैसे मैंने आपको बोला मद्रास पहले पूरा प्रांत था, पूरा राज्य था, तो उस पूरे राज्य का नाम मद्रास की जगह पर क्या कर दिया, तमिलनाडु। और मद्रास नाम किसका हो गया, तमिलनाडु की राजधानी जो थी उसका नाम रख दिया गया मद्रास। बाद में इस मद्रास नाम को भी बदल दिया गया उन्नीस सौ छियानवे में और ये चेन्नई हो गया। क्वेश्चन बनता है चेन्नई को पहले किस नाम से जाना जाता था, मद्रास नाम से। बंबई नाम था, बंबई नाम कर दिया गया, मुंबई हो गया उन्नीस सौ छियानवे। जैसे शुरुआत में हमने बात करी थी ना चेन्नई और मद्रास वाला केस, इससे समझिए। पहले केवल एक राज्य था ना बंबई, बंबई को दो भागों में बांटा गया, महाराष्ट्र और गुजरात। महाराष्ट्र की राजधानी को बोला गया फिर बंबई, ठीक है। और 1996 में इस बंबई का भी नाम बदलकर क्या कर दिया, मुंबई कर दिया उन्नीस सौ छियानवे में।
कलकत्ता का नाम बदल दिया गया, कोलकाता हो गया 2001 में। बंगलौर का नाम बंगलुरु हो गया 2006 में। पौंडीचेरी का नाम पुदुचेरी हो गया 2006 में। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करते हैं 2007 में उत्तरांचल का नाम उत्तराखंड हो गया और 2011 में उड़ीसा का नाम ओडिशा हो गया। ठीक है, 2011 से पहले उड़ीसा का नाम क्या था, इस तरीके से उड़ीसा, और 2011 में नाम बदल दिया गया ओडिशा। ठीक है, तो इसे भी आपने याद करना है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा जो आज की वीडियो थी, थोड़ी सी लंबी थी लेकिन पूरा टॉपिक अलग-अलग बुक्स के फैक्ट यहाँ पर आपको मिले। कई सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक हमने देखे, बदले गए नाम देखे, क्षेत्रीय परिषदें देखी, उनके हेडक्वार्टर देखे, गठन देखा, पूरे राज्यों का एक एक राज्य के हमने गठन की बात करी, जो नए राज्य बने उनके बारे में देखा, पुनर्गठन आयोग, पुनर्गठन अधिनियम, जो आंदोलन चला, जो वर्गीकरण किया गया और भारत के संविधान में जो जो बातें बताई गई हैं राज्यों से रिलेटेड कौन-कौन से अनुच्छेद हैं, देसी रियासतों का एकीकरण, इनका विलय, सारी जानकारी एक सिंगल वीडियो में हमने यहाँ पर देखी। उम्मीद करता हूं आपका ये वाला टॉपिक यहां से अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। Thank you friends.